नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को केंद्र सरकार की ओर से बड़ा झटका लगा है। जी हां, साफ तौर पर देखा गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बड़ा झटका दिया है Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग को लेकर के। आपको बता दें कि मानसून सत्र की शुरुआत हो गई है, जिसके बाद सरकार ने आज संसद में स्पष्ट कर दिया है कि Bihar को स्पेशल राज्य का दर्जा नहीं दिया जाएगा। संसद में केंद्र सरकार ने लिखित में इसका जवाब दिया है। आ, आपको बता दें कि एक दिन पहले ही यानी कि रविवार को केंद्र सरकार द्वारा बुलाई गई सर्वदलीय बैठक में Bihar और आंध्र प्रदेश के लिए विशेष राज्य के दर्जे की मांग की गई थी। इस बात की जानकारी कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने एक ट्वीट करके दी थी। उन्होंने लिखा था कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में आज हुई सर्वदलीय बैठक में जदयू नेता ने Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग की। वाईएसआर कांग्रेस पार्टी नेता ने आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग की, लेकिन हैरानी की बात यह है कि टीडीपी नेता इस मामले पर चुप रहे। वहीं इस बैठक के एक दिन बाद ही सरकार ने इस मुद्दे पर अपना पक्ष साफ कर दिया और साफ-साफ Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग से इनकार कर दिया है। साफ तौर पर ऐसा कहा गया है कि विशेष राज्य के दर्जे को लेकर के जो क्राइटेरिया होता है, जो प्रावधान होता है, Bihar उन उनमें नहीं आता है, जिस वजह से इस मांग को नहीं माना जाएगा। वहीं आपको बता दें कि विशेष राज्य का दर्जा प्रदान करने के लिए कौन से मुख्य जो कारण होते हैं वो भी हम आपको बता देते हैं, जैसे कि कठिन भौगोलिक स्थिति, जैसे पहाड़ी या दूरस्थ क्षेत्र, कम जनसंख्या घनत्व और पर्याप्त जनजातीय आबादी, सीमांत राज्य होना और अंतर्राज्यीय सीमाओं से सटा होना, या फिर आर्थिक और सामाजिक दृष्टि से पिछड़ापन। इसके अलावा विकास के लिए बुनियादी ढांचे की कमी। बता दें कि संविधान में विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त करने के लिए कोई विशिष्ट प्रावधान नहीं है, लेकिन यह दर्जा राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा प्रदान किया जाता है। केंद्र सरकार राज्यों को इस आधार पर अधिक वित्तीय सहायता प्रदान करती है ताकि वे अपनी आर्थिक और सामाजिक स्थिति सुधार सके। वहीं आपको ये भी अब बता देते हैं कि आखिर विशेष राज्य का दर्जा मिलने से क्या कुछ फायदा होता है। तो आपको बता दें कि वित्तीय सहायता और अनुदान, कर यानी टैक्स संबंधी रियायतें, औद्योगिक प्रोत्साहन, बुनियादी ढांचे का विकास, प्राकृतिक आपदाओं में राहत। आपको बता दें कि विशेष राज्य का दर्जा जब मिल जा, मिल जाने के बाद इन सारे जो ये सारे फायदे हैं वो राज्य को दिए जाते हैं। हालांकि अगर Bihar की बात करें तो आज संसद में ये साफ कर दिया गया है कि इस मांग को पूरा नहीं किया जाएगा। जो प्रावधान लागू किए जाते हैं विशेष राज्य के लिए वो Bihar उससे बाहर आता है, जिसकी वजह से इस मांग को नहीं पूरा किया गया है। जिसके बाद साफ तौर पर कहा जा रहा है कि केंद्र सरकार की ओर से अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को बड़ा झटका मिल गया है। हालांकि यह तो देखने वाली बात होगी कि आगे आने वाले दिनों में क्या कुछ होता है, क्या कुछ फैसले लिए जाते हैं। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।